अस्सलाम वालेकुम students, welcome to Emaan Learning. Today's topic is about life cycle of gymnosperms. Gymnosperms जो हैं वो नेकेड सीडेड प्लांट होते हैं, यानी कि इनके पास ऐसे प्लांट्स मौजूद होते हैं जिनमें ओवरी मौजूद नहीं होती, इनके सीड्स नेकेड होते हैं। तो इसमें जो हम बेसिक life cycle जिस प्लांट की देखेंगे आज वो है हमारे पास pinus. ओके, सो pinus के स्टूडेंट्स अगर हम बात करें तो pinus जो है ये स्पोरोफाइट प्लांट बॉडी होती है इनकी, यानी कि इसमें जो स्पोरोफाइट जनरेशन है वो हमें ज़्यादा आम आंख से नज़र आती है, यानी कि अगर हम इसका होल प्लांट देखेंगे तो प्लांट वो प्लांट क्या होगा, स्पोरोफिटिक प्लांट होगा, यानी कि टू एन होगा। ओके, और ये प्रोड्यूस करेगा male and female cones, इनके ऊपर कोन्स होंगी और फीमेल कोन जो है वो लार्ज इन साइज़ होगी and male cone is small in size. Okay, और जो फीमेल कोन है वो प्रोड्यूस करेगी हमारे पास large spores and male cone produce करेगी स्मॉल स्पोर्स। ओके, तो यही चीज़ें हम इसके life cycle में आज हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पे कि हम एक पॉइंट से चलते हैं। यहाँ पे हमने pinus ट्री है, ठीक है, pinus ट्री को अगर हम देखें तो आपको मैंने बताया कि स्पोरोफिटिक जनरेशन इसमें होती है, तो प्लांट इसका क्या है, स्पोरोफाइट, यानी कि टू एन जनरेशन के साथ। ओके, सो सो, अगर हम देखें स्पोरोफाइट को तो सबसे पहले मैंने आपको बताया कि ये दो तरह के कोन प्रोड्यूस करता है, एक इसमें मेल कोन होती है, एक फीमेल कोन होती है। अब यहाँ पे एक बात है कि मे बी वो प्लांट जो है वो एक ही प्लांट हो, यानी कि जिसमें मेल कोन भी प्रेजेंट हो और फीमेल कोन भी प्रेजेंट हो, और मे बी वो प्लांट जो है वो डिफरेंट प्लांट हो जिसमें male and female separate plant जो हों और उनके अंदर मेल एंड फीमेल कोन मौजूद हों। ओके, सो यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे इसको। तो इसके बाद एक फीमेल कोन होती है, सेकंड is male cone, दोनों ही क्या है, टू एन है। ओके, यानी कि इनके अंदर जो है वो डिप्लॉयड क्रोमोसोम्स हैं। सो, जो फीमेल कोन है प्रोड्यूस करेगी मेगाफिल, मेगास्पोरोफिल, उसके मेगास्पोरोफिल के अंदर होगी, ठीक है, और जो मेल कोन है उसमें होगा माइक्रोस्पोरोफिल। ओके, सो मेगास्पोरोफिल के अंदर जो है क्या मौजूद होता है, मेगास्पोरेंजियम मौजूद होता है, यानी कि जिसके अंदर लार्ज स्पोर्स पाए जाते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, मेगास्पोरेंजियम। एंड फीमेल कोन जो है जिसके जो माइक्रोस्पोरोफिल के पास है उसके अंदर होता है माइक्रोस्पोरेंजिया। ओके, तो मेगास्पोरेंजियम जो है वो प्रोड्यूस करेगा मेगास्पोर मदर सेल। उसके अंदर क्या होगा, अगर हम उसको कट करके देखेंगे तो उसके अंदर हमें मेगास्पोर मदर सेल्स मिलेंगे। ओके, एंड फीमेल कोन की तरफ अगर हम आते हैं तो उनके अंदर माइक्रोस्पोर मदर सेल होगा। अब यहाँ तक की जनरेशन हमारे पास टू एन रहेगी। अब microspore mother cells and megaspore mother cells जो है उनके अंदर नेक्स्ट क्या होगी, मियोसिस होगी, तो इनकी जो क्रोमोसोम्स की तादाद है वो हेप्लाइड हो जाएगी, यानी कि रिड्यूस हो जाएगी। Okay, so microspore mother cells जो है वो प्रोड्यूस करेंगे माइक्रोस्पोर्स जो कि स्मॉल इन साइज होंगे, और मेगास्पोर मदर सेल प्रोड्यूस करेंगे मेगास्पोर। ओके, तो जो लार्ज साइज के स्पोर्स आपको नजर आ रहे और दोनों ही क्या होंगे, वन एन वन एन के साथ होंगे, हेप्लाइड हो जाएंगे।
ओके, सो अब माइक्रोस्पोर्स जो है वो मेल गैमेटोफाइट प्रोड्यूस करेगा और मेगास्पोर्स जो है वो फीमेल गैमेटोफाइट होगी। ओके, तो यहाँ पे इनका life cycle जो है वो गैमेटोफिटिक life cycle स्टार्ट हो गया है, जो कि बहुत ही थोड़े टाइम के लिए आता है और हमें नेकेड आई से वो नज़र भी नहीं आता। So male gametophyte and female gametophyte. Okay, and male gametophyte के अंदर पोलन मेल जो है वो, अ, गैमीट्स बनेंगे, यानी कि इनके अंदर पोलिनेशन होगी और वो मेल गैमीट्स बनाएगा जिनको हम पोलन या पोलन ग्रेन्स बोलते हैं। एंड फीमेल गैमेटोफाइट जो है वो क्या बनाएगा, आर्चिगोनियम के, आर्चिगोनियम और आर्चिगोनियम में क्या होगा, एग होगा या ओव्यूल होगा जिसको हम बोलते हैं, ठीक है। और इसके अंदर फीमेल गैमीट, इनको हम बोलेंगे फीमेल गैमीट जो कि आर्चिगोनियम और एग है। ओके, आर्चिगोनियम के अंदर जो है ये एग मौजूद होता है। नेक्स्ट हमारे पास एग भी मौजूद है, अब पोलन ग्रेन्स भी मौजूद है, तो क्या होगा नेक्स्ट स्टेज में इनके पास होगी फर्टिलाइजेशन, यानी कि वन एन वन एन आपस में फ्यूज़ कर जाएंगे और देन क्या बनेगा, जाइगोट। अब यहाँ से फिर से स्टार्ट हो गई है, अ, स्पोरोफिटिक जनरेशन। ओके, सो ये इसकी हमारे पास जो है वो गैमीटोफिटिक जनरेशन है जिसको हम जी से रिप्रेजेंट करते हैं, और ये हमारे पास नेक्स्ट टू एन, अ, जो है दोबारा से शुरू हो गए, इनके जाइगोट यहाँ पे बना है आफ्टर फर्टिलाइजेशन, तो ये दोबारा से टू एन है, तो ये हमारे पास फिर से क्या होगी, स्पोरोफिटिक जनरेशन स्टार्ट हो गई है। सो, अ, जाइगोट के बाद देन क्या बनेगा, एम्ब्रियो बनेगा, एम्ब्रियो जो है वो डेवलप होकर सीड बनाएगा और सीड जो है जब सीडलिंग करेगा तो जर्मिनेशन होगी हमारे पास न्यू पाइनस प्लांट की। ओके, सो इस तरह हमारे पास इसका ये जो होल, अ, life cycle है वो कंप्लीट होता है। और आपने इस life cycle, साइकिल में देखा स्टूडेंट्स कि हमारे पास स्पोरोफिटिक जनरेशन और गैमेटोफिटिक जनरेशन एक दूसरे को अल्टरनेट करके आती हैं। ओके, सो इस तरह हमारे पास इस, अ, पाइनस ट्रीज़ के अंदर भी क्या पाया जाता है या gymnosperm के अंदर भी आपको Alternation of generation देखने को मिलेगी। सो ये था आज का हमारा लेक्चर, होप सो आप लोगों ने अंडरस्टैंड किया होगा। तो नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे हम, अल्लाह हाफिज़।